नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Eklavya academy a way of success, जहां पर हम बात कर रहे हैं
संपूर्ण मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की, complete मध्य प्रदेश जीके। और मध्य प्रदेश के क्रम में हम बात कर रहे हैं
हैं मध्य प्रदेश का भूगोल, geography of Madhya Pradesh. Geography of Madhya Pradesh के क्रम में आज का हमारा बारहवां वीडियो है, जिसमें हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश के वन एवं वन संपदा भाग दो। जैसा कि कल का हमारा भी वीडियो था मध्य प्रदेश के वन के बारे में, जिसमें हमने कल पढ़ा था मध्य प्रदेशों के वन को कैसे विभाजित किया गया है अलग-अलग प्रकार से। तो आज हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश के वन एवं वन संपदा के बारे में। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो के बीच में आपसे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे जिनका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर कर देना है। उनमें से जो दो सबसे सही उत्तर होंगे वह हमारे अगले वीडियो में आएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयत्न करें। और मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि जिन किसी को संबंधित वीडियो की पीडीएफ चाहिए वह हमारे टेलीग्राम चैनल एकलव्य एकेडमी Nagod पे जाके पीडीएफ पा सकते हैं। संबंधित वीडियो की पीडीएफ उसी दिन शाम को अपलोड कर दी जाती है। तो जिन किसी को भी पीडीएफ चाहिए तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके पीडीएफ अपलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल है एकलव्य एकेडमी Nagod. तो चलिए देख लेते हैं अभी तक हमने मध्य प्रदेश के भूगोल के संबंध में क्या-क्या पढ़ा है। इसमें हमने पढ़ लिया है मध्य प्रदेश का सामान्य परिचय, मध्य प्रदेश का प्राकृतिक विभाजन, मध्य प्रदेश की जलवायु, मध्य प्रदेश की मृदा, प्रमुख चट्टानें एवं पर्वत, कृषि, नदियां एवं बहुउद्देशीय परियोजनाएं, प्रमुख जलप्रपात, वन। वन में हमने कल पढ़ा था कि मध्य प्रदेश में वनों को
कई वर्गों में विभाजित किया गया था। मुख्यतः चार वर्गों में विभाजित किया गया था जो अलग अलग प्रकार से।
मध्य प्रदेश में लगभग तीस प्रतिशत भूभाग पर वन पाए जाते हैं, जो 2018 के डाटा के अनुसार 25 प्रतिशत भाग पर वन है। फिर मध्य प्रदेश को वन के कई भागों में बांटा गया है, जैसे जलवायु के आधार पर, वन पेटियों के आधार पर, प्रशासन के आधार पर और वृक्षों के आधार पर। तो जलवायु के आधार पर पांच भागों में डिवाइड किया गया था। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, कटीले वन और उपोष्ण पर्णपाती वन। ये जलवायु के आधार पर वनों को बांटा गया था। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन कौन से होते हैं? जहाँ वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर होती है वहाँ पे ये वन पाए जाते हैं। इस प्रकार के वन क्या करते हैं, ग्रीष्म ऋतुओं में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं और बरसात शुरू होते ही इनमें फिर से पत्तियां आ जाती हैं। इनके प्रमुख वृक्ष कौन-कौन से थे? सागौन, शीशम, नीम, पीपल आदि इसके प्रमुख वृक्ष थे। फिर उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, अर्धपर्णपाती वन कौन से थे? ये 100 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। यह मंडला, बालाघाट, सीधी और शहडोल जिलों में पाए जाते हैं। इन वृक्षों में प्रमुख वृक्ष कौन-कौन से होते हैं? बीजा, जामुन, महुआ, सेजा, हर्रा, यही इनके प्रमुख वृक्ष होते हैं। इनमें से इस इनमें से जो होता है ये क्या करते हैं, ये ग्रीष्म ऋतु में छः से आठ हफ्ते एक सप्ताह के लिए अपने पेड़ों की पत्तियां गिरा देते हैं, बाकी इसमें पत्तियां रहती हैं। फिर उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, ये क्या होते हैं, ये उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ पर वर्षा 25 से हल्दू, सिरसी आदि। ठीक है, कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? श्योपुर, शिवपुरी, रतलाम, मंदसौर, नीमच आदि जिलों में पाए जाते हैं। फिर आपका था कटीले वन। तो कटीले वन मोस्टली कहाँ पे पाए जाते हैं? आपके उत्तरी मध्य प्रदेश में, चंबल वाले रीजन में ये वन पाए जाते थे। फिर था वन पेटियों के आधार पर मध्य प्रदेश को तीन भागों में डिवाइड किया गया था। कौन कौन सी थी? विंध्यन कैमूर श्रेणी वन पेटी, मुरैना एवं शिवपुरी पठार की पेटी और नर्मदा के दक्षिण में एक चौड़ी पेटी। फिर प्रशासन के आधार पर तीन भागों में डिवाइड किया गया था, संरक्षित वन, आरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। संरक्षित वन कौन से होते हैं? संरक्षित वन का प्रतिशत आपका तैंतीस प्रतिशत है। इन वनों का प्रबंधन पूर्णतः शासकीय प्रशासन की देखरेख में होता है। इनमें क्या होता है, आवागमन की सुविधा शासन के अगर देती है तो होती है, लकड़ी काटने की और पशुचारण की सुविधा होती है अगर शासन प्रदान करती है। लेकिन जो आरक्षित वन होते हैं इनका प्रतिशत पैंसठ परसेंट है। यह पूर्णतः प्रतिबंधित होते हैं, ना तो यहाँ पे पशुचारण होता है, ना आवागमन होता है, ना लकड़ी काटने की अनुमति दी जाती है। फिर अवर्गीकृत वन का प्रतिशत दो प्रतिशत है। यहाँ पर ये पूर्णतः खुले होते हैं, इसमें शासन का प्रशासन की देखरेख बहुत कम होती है। फिर हमने पढ़ा था वन वृक्षों के आधार पर वनों का वर्गीकरण, जिसमें हमने एक पढ़ा था सागौन वन, साल वन और मिश्रित पर्णपाती वन। इन चार प्रकार के वन हमने पढ़े थे, वनों का वर्गीकरण। फिर हमने वनों से प्रत्यक्ष लाभ एवं वनों से अप्रत्यक्ष लाभ पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे वन संपदा के बारे में। उससे पहले हम थोड़ा सा अधीनस्थ क्षेत्रीय कार्यालय जान लेते हैं कि वनों को क्षेत्रीय कार्यालय किस हिसाब से वर्गीकृत।
प्रशासनिक इकाइयों के माध्यम से किया जाता है। अब जैसे इतने सारे वन हैं तो कोई एक जगह, एक व्यक्ति तो पूरे वन का संरक्षण नहीं कर पाएगा, इसलिए अलग-अलग क्षेत्र पर अलग-अलग चीज़ें बनाई गई हैं। क्षेत्रीय इकाइयों का विवरण तालिका में दर्शित है, देख लीजिए। तो वन वृत्त कितने हैं मध्य प्रदेश में? सोलह वन वृत्त हैं। मैं इसको आपको बताऊंगा तो बहुत जल्दी समझ में आएगा। फिर वन मंडल कितने हैं? तिरसठ हैं। उपवन मंडल कितने हैं? एक सौ पैंतीस हैं। परिक्षेत्र कितने हैं? चार सौ तिहत्तर हैं। उपवन उपवन परिक्षेत्र कितने हैं? अठारह सौ इकहत्तर हैं। और परिसर कितने हैं? बाईस बयासी सौ छियासी, ठीक है ना, आठ हज़ार दो सौ छियासी। अब वन वृत्त होता क्या है? वन वृत्त वो होता है जैसे किसी राज्य, एक राज्य हो गया तो पूरा राज्य किसके अंतर्गत आ जाएगा? जैसे देश है, देश में कितने राज्य हो गए? जैसे अपने भारत देश में अट्ठाईस राज्य हैं, उसी प्रकार मध्य प्रदेश में कितने वन वृत्त हो गए? सोलह वन वृत्त हो गए। फिर वन वृत्त के अंदर क्या आ जाएगा? वन मंडल आ जाएगा, ठीक है ना। जैसे राज्य के अंदर क्या आ गया? संभाग। फिर वन मंडल के अंदर क्या आ जाएगा? उपवन मंडल। संभाग के अंदर क्या आ जाएंगे? जिले। उसी प्रकार फिर उपवन मंडल के अंदर क्या आ जाएंगे? परिक्षेत्र। इसमें फिर परिक्षेत्र क्या आ जाएगा? ग्राम पंचायत, वो आ जाएगी नगर पंचायत, ग्राम पंचायत। इसी तरह इसको डिवाइड किया गया है। सबसे पहले सबसे बड़ा इकाई क्या होता है? वन वृत्त होता है, जिसकी संख्या कितनी है? सोलह सोलह। फिर वन मंडल जिनकी संख्या तिरसठ। तो वन वृत्त हो गया आपका राज्य, वन मंडल हो गए संभाग, वन उपमंडल हो गए जिला, फिर परिक्षेत्र हो गए तहसील, फिर उपवन क्षेत्र परिक्षेत्र हो गए गांव। इसी तरह जैसे ऊपर से नीचे आता है इसी तरह ये भी है। तो सबसे बड़ा वन वृत्त आपका खंडवा है। फिर सबसे छोटा वन वृत्त आपका होशंगाबाद के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। वन वृत्त सबसे बड़ा कौन सा है? खंडवा। सबसे छोटा होशंगाबाद। सबसे बड़ा वन मंडल कौन सा है आपका? मंडला है, जो जबलपुर वन वृत्त के अंतर्गत आता है। सबसे राजस्व, सबसे ज़्यादा राजस्व प्रदान करने वाला वन वृत्त जबलपुर है, ठीक है। सबसे ज़्यादा वन संपदा बालाघाट, रीवा, छिंदवाड़ा के वनों से पाया जाता है। सबसे वन कम वन संपदा उज्जैन, शाजापुर, भिंड के वनों से प्राप्त किया जाता था। तो ये हो गए क्षेत्रीय कार्यालय जिसके हिसाब से आपके वनों को वर्गीकृत किया गया है। अब चलिए पढ़ते हैं वन संपदा के बारे में। वन संपदा, वन संपदा की दृष्टि से मध्य प्रदेश के वन काफ़ी संपन्न हैं। वनों से प्राप्त होने वाली संपदा संविदा को दो भागों में बांटा जा सकता है। एक होता है मुख्य संपदा, दूसरा होता है गौण संपदा। तो चलिए मुख्य संपदा देखते हैं।
वनों की मुख्य संपदा के अंतर्गत इमारती लकड़ी से प्राप्त होने वाले वृक्ष शामिल हैं। वे वृक्ष जिनसे इमारती लकड़ी प्राप्त होती है वो किसमें शामिल होते हैं? मुख्य संपदा में, जैसे सागौन, साल, शीशम, सेलम आदि। मध्य प्रदेश को प्रतिवर्ष लगभग करोड़ों रुपए की आय वनों द्वारा प्राप्त लकड़ियों से होती है। अब चलिए इनके बारे में अलग से डिटेल से पढ़ाई पढ़ते हैं। सागौन, सागौन वनों के लिए 75 से 125 सेंटीमीटर वर्षा पर्याप्त होती है। तो कितने सेंटीमीटर वर्षा होती है इनके लिए पर्याप्त? 75 से 125 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। सागौन वन काली मिट्टी वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो काली मिट्टी वाला क्षेत्र आपका कौन सा हो जाएगा? मालवा वाला क्षेत्र आती है जो घरों और लकड़ी के सामान बनाने में के काम आती है, ठीक है ना। घरों के लकड़ी, घरों, घर बनाने के लिए जो आपको वो लगाते हैं ना, लकड़ी लगा के फिर छत ढलाई करते हैं, उसके लिए इस ल-, इसकी लकड़ी का उपयोग किया जाता है। काफ़ी मजबूत होती है और हल्की होती है। सागौन की लकड़ी से एक में एक ग्रेन होती है, जिसके कारण सागौन की लकड़ी से बने सामान में सुंदरता आ जाती है, ठीक है ना। होशंगाबाद की बोरी घाटी में ये वृक्ष अधिक पाए जाते हैं। कहाँ सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं? तो होशंगाबाद की बोरी घाटी में। ये याद रखिएगा, यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है कि सागौन के वृक्ष सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो होशंगाबाद की बोरी घाटी में पाए जाते हैं। फिर दूसरा है आपका साल। मध्य प्रदेश के लाल और पीली मिट्टी वाले क्षेत्रों में सालवन पाए जाते हैं। तो लाल पीली मिट्टी वाला क्षेत्र कौन सा है आपका? बालाघाट के आसपास वाला क्षेत्र आपका इसका लाल पीली मिट्टी वाला क्षेत्र है। मिट्टी में आप लोग एक बार जाके देख लीजिएगा, अगर किसी को भूल रहा होगा या फिर किसी ने अभी मिट्टी नहीं पढ़ी तो मेरे पिछले वीडियो में प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। साल के वनों के लिए औसत वर्षा 125 सेंटीमीटर चाहिए। तो कौन से वर्षा वाले क्षेत्रों में होती है? जहाँ पे वर्षा 125 सेंटीमीटर होती है उस उन क्षेत्रों में साल के वन पाए जाते हैं। यह वन अधिक घने होते हैं, इतने घने होते हैं कि इसमें दिन में सूर्य का प्रकाश जमीन तक नहीं पहुंच पाता है। शाल की लकड़ी का निर्माण स्लीपर बनाने में किया जाता है। मैंने आपको जैसे कल बताया था, शाल वन जो होते हैं इसकी जो लकड़ी होती है रेलवे स्लीपर बनाने के काम आती है, मजबूत होती है। फिर अगला हमारा बांस। मैं आपको बता दूं, बांस ना पेड़ है ना पौधा है, बांस एक प्रकार की घास है। कई बार एग्जाम में पूछा है कि बांस क्या है, पेड़ है, पौधा है, वृक्ष है। बांस एक प्रकार की घास है। क्या है? घास। बांस।
में। मध्य प्रदेश में डेंड्रोकैलमस स्ट्रिक्टस प्रकार के बांस पाए जाते हैं। दो बांस के प्रकार की प्रजाति है जो मध्य प्रदेश में पाई जाती है। मध्य प्रदेश में पचास पचास लाख टन बांस का भंडार है। कितने लाख टन का भंडार है? पचास लाख टन का भंडार है। बांस की लकड़ी से कागज का निर्माण किया जाता है, ठीक है ना। तो बांस किस लिए उपयोगी होता है? बांस के कई प्रकार की वस्तुएं बनती हैं, टोकरी वोकरी बनती हैं, चटाई बनती हैं, और मुख्य रूप से इसका उपयोग किस लिए किया जाता है? कागज़ बनाने के लिए किया जाता है। ओरिएंटल पेपर मिल अमलई नेपानगर अखबारी कागज़ के कारखाने में बांस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। तो बांस का प्रयोग कहाँ किया जाता है? ओरिएंटल पेपर मिल जो आपकी अमलई में है और नेपानगर जो आपका बुरहानपुर के आसपास पड़ता है, उधर जो है आपका अखबारी कागज़ बनाने का काम होता है। राज्य में बांस दक्षिणी और पूर्वी जिलों शहडोल, अनूपपुर, बालाघाट, बैतूल, खंडवा और होशंगाबाद में पाया जाता है। बालाघाट एवं होशंगाबाद वन वृत्त बांस के प्रमुख उत्पादक हैं। तो बांस के प्रमुख उत्पादक कौन से वन हैं? बालाघाट एवं होशंगाबाद वन वृत्त, ठीक है ना। फिर गौण संपत्ति क्या कहलाती है? गौण संपत्ति के अंतर्गत लाख, तेंदुपन, लाख, ये लाख नहीं है, लाख होगा, लाख, तेंदुपत्ता, कत्था, हर्रा, विभिन्न प्रकार के गोंद, दवाओं के लिए पौधे तथा विभिन्न प्रकार की घास प्रमुख है। वस्तुओं के उत्पादन हेतु लाइसेंस उन व्यक्तियों को दिया जाता है जिनसे वन विभाग निर्धारित शर्तों के साथ निश्चित धनराशि प्राप्त करता है। तो जंगलों में जो ये उत्पादन होते हैं इनका एक लाइसेंस बनता है और उन व्यक्तियों को ये लाइसेंस प्रदान किया जाता है जो निर्धारित शर्तों और निर्धारित रकम के साथ। जैसे पहला हमारा खैर वृक्ष। खैर वृक्ष का उपयोग कत्था बनाने के लिए किया जाता है। कत्था से आप लोग सभी कोई परिचित होंगे, पान में खा, पान के साथ खाया जाता है। तो खैर वृक्ष का उपयोग कत्था बनाने में किया जाता है। पाचन तंत्र की गड़बड़ियों में खैर के वृक्ष का उपयोग किया जाता है। तो औषधि रूप में किस लिए उपयोग किया जाता है? पाचन तंत्र की गड़बड़ियों को के लिए में खैर के वृक्ष का उपयोग किया जाता है। जबलपुर, सागर, दमोह, उमरिया और होशंगाबाद में खैर के वृक्ष पाए जाते हैं। तो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? जबलपुर, सागर, दमोह, उमरिया और होशंगाबाद में। मध्य प्रदेश में शिवपुरी तथा बानमोर, बानमोर आपका मुरैना में है। कहाँ है? मुरैना में। मध्य प्रदेश में शिवपुरी तथा बानमोर में कत्था बनाने का एक एक कारखाना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पेपर में पूछ चुका है कि कत्था बनाए, खैर से कत्था बनाने का कारखाना कहाँ है? तो शिवपुरी में है और बान-, बानमोर कहाँ आपका? मुरैना जिले में है।
इन कारखानों को शिवपुरी, श्योपुर तथा गुना के वनों से खैर की लकड़ी प्राप्त होती है। कहाँ कहाँ से प्राप्त होती है? शिवपुरी, श्योपुर तथा गुना से। फिर है दूसरा लाख। मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष चालीस हजार टन लाख का उत्पादन होता है। मध्य प्रदेश में मंडला, जबलपुर, सिवनी, शहडोल, होशंगाबाद जिलों के वनों में पाया जाता है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? जबलपुर, सिवनी, शहडोल, होशंगाबाद जिलों में पाया जाता है। मध्य प्रदेश में उमरिया में लाख बनाने का एक सरकारी कारखाना है। तो लाख बनाने का कारखाना कहाँ है आपका? उमरिया में है, ठीक है ना। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ चुका है कि लाख बनाने का कारखाना कहाँ पे। आप लोगों ने सुना होगा जो लाख की चूड़ियाँ आती, लाख की चूड़ियाँ आती है, वही वाला लाख है, ठीक है ना। इसका प्रयोग सौंदर्य प्रसाधन के रूप में किया जाता है, ठीक है ना। पुरी एवं शहडोल के वनों से प्राप्त होता है। इसका प्रमुख उपयोग चर्म शोधन के रूप में किया जाता है, ठीक है ना। इससे चमड़ा साफ करने का एक लोशन बनाया जाता है। तो चमड़े से रिलेटेड जो काम होते हैं उसमें इसका प्रयोग किया जाता है हर्रा का। फिर आपका तेंदू पत्ता। मध्य प्रदेश तेंदू पत्ता का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। तो देश में सबसे ज़्यादा तेंदू पत्ता का उत्पादक राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश में। तेंदू पत्ते से बीड़ी बनाने के उद्योग मुख्यतः सागर, जबलपुर, शहडोल एवं सीधी जिले में है, ठीक है। देश में के बीड़ी उत्पादन का 60% मध्य प्रदेश उत्पादित करता है, ठीक है ना। तो बीड़ी उत्पादन का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है देश में? मध्य प्रदेश में। कितने प्रतिशत होता है? 60%। प्रदेश में सागर जिला सबसे ज़्यादा तेंदू पत्ता उत्पादित करता है। कौन सा कौन सा जिला सबसे ज़्यादा तेंदू पत्ता उत्पादित करता है? सागर जिला। तेंदू पत्ता से एक रिलेटेड वो चला था, चरण पादुका चला था तेंदू पत्ता के, उनके लिए जो तेंदू पत्ता के वो होते हैं मजदूर होते हैं, उनके लिए एक चरण पादुका अभियान चला था। भिलाला, भिलाला मुख्य रूप से छिंदवाड़ा वन के व्रत से एकत्रित किया जाता है। इसका प्रयोग स्याही एवं पेंट बनाने में किया जाता है। तो भिलाला का उपयोग किस लिए किया जाता है? स्याही एवं पेंट बनाने के लिए किया जाता है। और इसका कारखाना कहाँ है? तो छिंदवाड़ा में इसका एक कारखाना है। ये थे हमारे मध्य प्रदेश के प्रमुख वन संपदा। अब हम पढ़ेंगे कुछ मध्य प्रदेश के वन एवं वन संपदा से रिलेटेड प्रमुख तथ्य पढ़ेंगे। फिर था गोंद। गोंद साधारणतः बबूल, धावड़, सोनियल आदि वृक्षों से प्राप्त होता है। खाने के अतिरिक्त गोंद का प्रयोग पेंट उद्योग, पेपर प्रिंटिंग, लघु उद्योग और कॉस्मेटिक आदि में होता है।
संपदा। अब हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश वन एवं वन संपदा के बारे में प्रमुख तथ्य। मध्य प्रदेश का लगभग एक तिहाई भूभाग वनाच्छादित है। जैसा कि आपको पता है, तीस दशमलव कुछ प्रतिशत भाग में वन, मध्य प्रदेश में वन पाए जाते हैं। वन अनुसंधान के क्षेत्रीय अनुसंधान वन अनुसंधान संस्थान के क्षेत्रीय अनुसंधान शाखा राज्य के जबलपुर में है, जिसका मुख्य कार्यालय कहाँ है? आपके देहरादून में है। मध्य प्रदेश की पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन में बनी थी। तो मध्य प्रदेश की पहली वन नीति कब बनी थी? उन्नीस सौ बावन में। चार अप्रैल 2005 को मध्य प्रदेश की नई वन नीति की घोषणा की गई थी। तो वर्तमान में मध्य प्रदेश की कई नई वन नीति कौन सी चल रही है? 2005 की वन नीति चल रही है। और सबसे पहले वन नीति कौन सी कब घोषित की गई थी? तो उन्नीस सौ बावन में की गई थी। वनों का राष्ट्रीयकरण वर्ष 1970 में किया गया था, जिसमें मध्य प्रदेश पहला राज्य है जिसने वनों का राष्ट्रीयकरण किया था। सर्वप्रथम तेंदूपत्ता का राष्ट्रीयकरण किया गया था। सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला बालाघाट है। सर्वाधिक वन वन अच्छा वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? बालाघाट। मध्य प्रदेश वानिकी योजना का आरंभ सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था। वानिकी योजना का आरंभ कब किया गया था? सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में। वनीकरण के लिए 1976 में पंचवर्षीय योजना ऐसे जिलों में चलाई जा रही है जहां राष्ट्रीय वन नीति के निर्धारित मापदंड पर 33% से वन कम है। उन जिलों में जहां पे 33% से वन कम, क्षेत्रफल से वन कम है, वहां पे एक योजना चलाई गई थी 1976 में वनीकरण के लिए। मध्य प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड का गठन शासन ने 12 जुलाई 2005 को किया गया था। तो इको पर्यटन विकास बोर्ड का गठन कब हुआ था? 2005 में। मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड तो मध्य प्रदेश झील संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना आपकी 2014 में की गई थी। मध्य प्रदेश में प्रदूषण नियंत्रण हेतु पर्यावरण नियोजन एवं समन्वयन गठन, जिसको आपको कहा गया था, इसका, इसकी स्थापना कब की गई थी? 5 जून उन्नीस सौ इक्यासी को। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सभी आपको बनने चाहिए, ये सभी पेपर में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। मध्य प्रदेश में 1978 में स्वीडिश इंटरनेशनल डेवलपमेंट की सहायता से Indian Institute of Forest Management की स्थापना की गई थी। इसका एक क्षेत्रीय केंद्र भोपाल में स्थित है। तो Indian Institute of Forest Management की स्थापना किसके, किसकी सहायता से की गई थी? स्वीडन की सहायता से की गई थी। इसका क्षेत्रीय केंद्र कहाँ पे है? भोपाल में। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है।
उन्नीस सौ उन्यासी में बालाघाट में वन राजकीय महाविद्यालय स्थापित किया गया था, जो कि पहला वन राजकीय महाविद्यालय था। कहाँ स्थापित किया गया था? बालाघाट में। कब किया गया था? उन्नीस सौ उन्यासी में। कौन से नंबर का था? पहले नंबर का था। सन 1980 में दूसरा महाविद्यालय बैतूल में आरंभ किया गया। पहला बालाघाट में, दूसरा बैतूल में, पहला उन्नीस सौ उन्यासी में, दूसरा 1980 में। वन्य प्राणी संरक्षण हेतु कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में परीक्षण की व्यवस्था है। 24 जुलाई 1975 में मध्य प्रदेश राज्य वन विकास निगम की स्थापना हुई थी। तो राज्य वन वन राज्य वन विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? 24 जुलाई 1975 को। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक किसके वृक्ष पाए जाते हैं? सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में वानिकी परियोजना उन्नीस सौ पंचानवे में विश्व बैंक के सहयोग से शुरू की गई थी। तो मध्य प्रदेश में वानिकी परियोजना किसके सहायता से शुरू की गई थी? तो विश्व बैंक की सहायता से शुरू की गई थी। ये भी लाख कीट से उत्पादित एक द्रव्य है। जो होता है लाख, वो कीड़ों द्वारा उत्पादित एक द्रव्य है, द्रव है। सामाजिक वानिकी परियोजना का प्रारंभ 1976 में किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य वनीकरण के कार्य को जन आंदोलन बनाना था। तो आज के जो हमारे दो क्वेश्चन हैं कि सागौन के वृक्ष सर्वाधिक कहाँ पे पाए जाते हैं, कौन सी घाटी में पाए जाते हैं, यह हम आज का हमारा पहला प्रश्न है। और दूसरा प्रश्न हमारा है, मध्य प्रदेश में वानिकी परियोजना किसके सहायता से शुरू की गई थी? पहला क्वेश्चन क्या है कि सर्वाधिक सागौन के वृक्ष किस घाटी में पाए जाते हैं और मध्य प्रदेश वानिकी परियोजना किसके सहायता से शुरू की गई थी? इन दोनों प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके देना है। ये हमारे कुछ और वन एवं वन संस्थान हैं। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ पे है? भोपाल में। भारतीय वन अनुसंधान संस्थान जबलपुर में। वन राजकीय महाविद्यालय बालाघाट में। वन प्रबंधन शिक्षा केंद्र बैतूल में। संजीवनी संस्थान भोपाल में। Forest ground forest guard Srijan school Betul, Rewa, Shivpuri, Amarkantak, Lakhna Lakhnadon. प्रादेशिक वन स्कूल बैतूल, शिवपुरी, अमरकंटक, गोविंद गोविंदगढ़ और झाबुआ में है। तो आज का वीडियो हमारा यहीं तक था। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो में पूछे गए प्रश्नों के उत्तर ज़रूर दीजिए। प्रश्न क्या है कि सबसे ज़्यादा सागौन के वृक्ष किस घाटी में पाए, किस घाटी में पाए जाते हैं और वन परियोजना किस बैंक किस बैंक की सहायता से शुरू की गई थी? इन दोनों प्रश्नों का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके देखना है। थैंक यू दोस्तों।